कर दो। ओके ठीक है, तो हम क्या कर रहे हैं अभी, हम we are doing crop production and management. उसके अंदर हम लोगों को आज पढ़ने हैं एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट्स, है ना, एग्रीकल्चरल इंप्लीमेंट्स, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर हमारे, यहाँ पर हमारे agricultural equipments, before sowing seeds it is necessary to break the soil to size of grains. Various tool, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? हाँ, ploughing and tilling. Ploughing and tilling करनी पड़ती है। और इसके पीछे रीजन हमने लास्ट क्लास में पढ़ लिया था। क्या रीजन है प्लोइंग और Tilling करने का? To loosen up the soil, let the soil breathe, to moisture retain करने के लिए, ताकि रूट्स अच्छे से पेनिट्रेट कर जाएँ उसके अंदर, इसके लिए। तो यहाँ पे अगर हार्ड होगी तो रूट्स पेनिट्रेट नहीं कर पाएँगी, राइट। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, तो उसके लिए various, uh, various tools use are plough. सबसे पहले जो सबसे ट्रेडिशनल हमारा इक्विपमेंट है वो क्या है, वो है प्लो, ठीक है। तो इस तरीके का एक हमारा इक्विपमेंट होता है जिसको हम बोलते हैं प्लो। एक और इक्विपमेंट होता है जिसको बोलते हैं हो, ठीक है। And this is a cultivator. ये क्या है, ये मल्टीपल पर्पस सॉल्व कर सकता है। This is a mechanised equipment. तो आप अपनी कॉपी में लिख लीजिए, प्लोइंग एंड Tilling के लिए इक्विपमेंट्स जो यूज होते हैं उसको क्या बोलते हैं, equipments use for ploughing and tilling क्या लिखेंगे, plough, hoe and cultivator. Equipments use for ploughing and tilling क्या लिखेंगे, प्लो, हो और कल्टिवेटर। बात समझ में आई, यस और no? Plough, hoe and cultivator. Equipments या implements used for ploughing and tilling will be plough, hoe and cultivator, ठीक है। This is a plough used for tilling the soil, used for adding fertilizers, used for removing weeds, used for scraping the soil. इन सारे कामों के लिए। क्या आपको ये सारे टर्म समझ में आ रहे हैं? Tilling का मतलब समझ में आता है, Fertilizers का मतलब समझ में आता है, ठीक है, रिमूविंग वीड्स, वीड्स का मतलब समझ में आता है, what is weed? Unwanted plants, right. And scraping का मतलब क्या है? स्क्रैप uh, करना मतलब जैसे स्क्रैच करना, ऊपर से कोई चीज रिमूव करना है ना, उसको बोलते हैं स्क्रेपिंग, ठीक है। Okay, it is made up of wood, या इसको हम उसका भी बना सकते हैं, मेटल का भी बना सकते हैं। And drawn by a pair of bulls, दो प्लो इसको करते हैं, लॉन्ग वुड है ना, दिख रही है आपको यहाँ पे। और ये अपनी, ये क्या खाते हैं, ये फोडर खाते हैं, ठीक है। फोडर कहाँ से मिलता है? जो क्रॉप होता है जो बच जाते हैं, फोडर मतलब पता है क्या होता है हिंदी में?
चारा, हिंदी में चारा, ठीक है। तो जो क्रॉप्स बच जाते हैं, वो जो बचे हुए क्रॉप्स होते हैं वो क्या, वो मतलब जैसे हमने क्रॉप से जो मेन पार्ट था वो तो निकाल दिया, जो बेकार का पोर्शन था उसको रख लिया और उसको हमें, हमने किसको फीड करा दिया, जानवरों को फीड करा दिया, सो that वो उसको खाकर एनर्जी मिले और ये सारा काम परफॉर्म कर सके। तो हम एक तरह से रिसाइकलिंग यूज कर रहे हैं, जो हम खाना ग्रो करने के लिए एनिमल की एनर्जी यूज कर रहे हैं और वो जो खाना बच जाता है उसको हम एनिमल्स को खिला के उनको एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं। बात समझ में आ गई? ठीक है, ओके। तो यहाँ पे it is like this, it is a triangular iron strip, strong triangular iron strip, जो क्या करता है, जो यहाँ पे पूरे में मोशन परफॉर्म करता है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे हो, हो इस तरीके का एक इक्विपमेंट होता है for removing weeds and loosening the soil. यहाँ पे आगे की तरफ एक बेंट प्लेट होती है जिसको हम हिट करते हैं और उसके बाद सॉइल को, अ, स्क्रेप करते हैं, ठीक है। लॉन्ग रॉड ऑफ वुड और आयरन, ये हमारी एक, एक रॉड होती है जो कि वुड और आयरन की बनी हुई होती है, ठीक है। And it is strong broad bent plate of iron which works with the blades, which work like blades. तीसरा है हमारा कल्टिवेटर। ये देखो, ये वाला इक्विपमेंट कौन यूज करता है, ये एकदम गरीब किसान, ठीक है, जिनके पास पैसा बहुत कम है यूज करने के लिए, वो क्या करते हैं, जानवरों से, आ, जो फीमेल काउ, मतलब जो काउ होती हैं उनसे क्या करते हैं, मिल्क लेते हैं, और जो मेल होते हैं उनसे एनिमल, आ, मतलब उनसे खेत में एनिमल लेबर कराते हैं। ये भी मीडियम और, अ, जो पुअर फार्मर्स होते हैं वही, अ, यूज करते हैं, और ये जो होता है ये रिच फार्मर्स यूज करते हैं, जिनके पास डीजल के लिए पैसे होते हैं, जिनके पास ये इतनी महँगा ट्रैक्टर और ये खरीदने के लिए पैसे होते हैं। बात समझ में आ रही है? अंडरस्टूड? यस। कल्टिवेटर्स, तो nowadays ploughing is done using a tractor driven cultivator. तो ये हमारा कल्टिवेटर है और this is obviously a tractor. It saves time and labour. बहुत बहुत सारा काम हम बहुत कम टाइम में कर सकते हैं, और जो इतने सारे लोग मिलके मेहनत करते थे वो एक पर्सन उसका काम को कर सकता है। बात समझ में आ रही है? यस और नो? Then हम लोग सबसे पहले उस पे आ जाते हैं। सबसे पहला स्टेप याद है आपने पिछली बार क्या लिखा था? Preparation of soil. Preparation of soil के बाद दूसरा स्टेप क्या लिखा था? Sowing of seeds. Sowing of seeds क्यों इंपॉर्टेंट है आर्यवीर? मतलब ये स्टेप क्यों इंपॉर्टेंट है? अगर सीड्स हम प्लांट ही नहीं करेंगे तो क्रॉप कैसे होगा, ठीक है। दूसरा, जिस क्वालिटी के सीड्स प्लांट करेंगे उस क्वालिटी के क्रॉप्स होंगे। अगर खराब क्वालिटी के सीड्स प्लांट करेंगे तो अच्छी क्वालिटी के क्रॉप्स मिलने का कोई लॉजिक नहीं है, है ना, समझ आ रही है? तो ये तो हम क्रॉप्स को वीड से बचाएँगे, हम 10 काम करेंगे, हम Irrigation करेंगे, Fertilizers डालेंगे, Weeding सब कुछ करेंगे, लेकिन जब तक सीड्स की क्वालिटी अच्छी नहीं होगी तब तक किसी चीज का कोई पॉइंट नहीं है। यस और नो? तो sowing is the most important part of crop production. Farmers prefer to use seeds which give high yield. Y I E L D, yield. Yield का मतलब क्या होता है आरुषि? हाँ, गेन, क्या बोल रहे हो? गेट, ठीक है, यस।
प्रोडक्शन, प्रोडक्शन, ठीक है। हायर यील्ड मतलब हायर प्रोडक्शन, ठीक है। हिंदी में अगर बात करें तो पैदावार, यील्ड, यील्ड का मतलब क्या हो गया? पैदावार। मतलब जितनी ज्यादा यील्ड होगी उतना ज्यादा क्या होगा, उतना ज्यादा हमारे पास फूड अवेलेबल होगा, ठीक है। यील्ड के लिए कर रहे हैं हम सब सारा काम। तो देखो यहाँ पे an appropriate distance between the seeds is important to avoid over crowding of the plants. क्या आपको दिख रहा है यहाँ पे दोनों सीड्स के दोनों ये जो अनियन है इसके बीच में प्रॉपर गैप है, ठीक है। तो एक दिन, उस दिन मैंने फिगर दिखाई थी आपको एक, याद है, उसकी रूट्स बहुत नीचे नीचे तक जा रही थी, ठीक है। तो अगर हम इसको बहुत पास पास प्लांट कर देंगे तो क्या होगा, एक दूसरे के साथ फाइट करेंगे for minerals and, uh, for all the sunlight, for water, for minerals, for food, everything. चाहे और एक दूसरे के साथ ही कॉम्पीट करेंगे तो क्या होगा, ना इसको प्रॉपरली मिल पाएगा ना इसको प्रॉपरली मिल पाएगा, दोनों की ग्रोथ प्रॉपर नहीं हो पाएगी और प्रॉपर नहीं हो पाएगी, जिसकी वजह से दोनों, अ, प्रॉपरली ग्रो नहीं करेंगे, प्रॉपर यील्ड नहीं प्रोड्यूस करेंगे। The, this allows plants to get sufficient sunlight, nutrients and water. पहले आप ये लिखो अपनी, अ, कॉपी में, uh, appropriate distance between seeds is important because, an appropriate distance between seeds is important because, appropriate distance between seeds is important because, because plants are allowed to get sufficient sunlight, nutrients and water from the soil. आपके पास कॉपी नहीं है कोई आज, तो आप कॉपी में लिखो, ठीक है, क्योंकि बुक में तो ऐसे लिखते लिखते सारी जगह खत्म हो जाएगी, ठीक है। Sufficient sunlight, nutrients and water from the soil, लिख लिया, sunlight, nutrients and water from the soil. Okay, yes. Sometimes a few plants have to be removed to prevent overcrowding. कई बार क्या होता है, हमें जब देखते हैं कि ग्रोथ प्रॉपर नहीं हो रही तो बीच-बीच में कुछ प्लांट्स रिमूव भी करने पड़ जाते हैं जिससे कि इनकी ओवरक्राउडिंग ना हो, ठीक है। ओके, तो Sowing के लिए क्या-क्या चीजें यूज की जाती हैं? सबसे पहले traditional tool use for sowing is a funnel shape tool. ये टूल दिख रहा है आपको? यहाँ पे क्या करते हैं हम, यहाँ पे सीड्स डालते हैं और सीड्स यहाँ से निकलती हैं। हम इसको मूव करते हुए चले जाते हैं, एक प्रॉपर टाइम इंटरवल में एक अमाउंट ऑफ सीड्स ही निकलती हैं, तो वो प्रॉपर डिस्टेंस पे क्या गिराती चली जाती हैं, सीड्स को गिराती चली जाती हैं, और उसके बाद हम उसको क्या करेंगे, Soil से कवर कर देंगे। तो पहले हमने Soil को प्रिपेयर किया, ठीक है, उसके बाद हमने इससे एक प्रॉपर डेप्थ क्रिएट की और उस पर हमने सीड्स को सो किया, और उसके बाद हम क्या करेंगे, Soil को कवर कर देंगे, ठीक है। पहले हम हाथ से भी सीड्स को डालते थे, ठीक है, that was also a method, उसको हम बोलते थे ब्रॉडकास्टिंग, ठीक है। हम क्या करते थे, सीड्स को इस तरीके से डाल देते थे, that was called broadcasting. तो seeds are filled into a funnel, passed into two और थ्री पाइप्स हैविंग शार्प एंड्स, ठीक है, and then ends pierce into soil and place seeds into place. ये पहले क्या करते थे, ये पहले क्या करते हैं, जगह बनाते हैं, गहराई खोदते हैं उसको, और उसके बाद क्या करते हैं, उसमें सीड्स को इंसर्ट कर देते हैं। आज की डेट में हमने इसको थोड़ा सा, पहले इसका मॉडिफाइड वर्जन आया, ये आया, इसमें आप देख रहे हो बहुत सारी सीड्स एक साथ प्लांट की जा सकती हैं। फिर इसका भी मॉडिफाइड वर्जन आज की डेट में आ गई है seed drill, seed drill, right right, seed drill. Nowadays seed drill is used for sowing with the help of tractors. तो ये काम वही है, बस क्या कर दिया है हमने, मैकेनाइज कर दिया है चीज को, जिससे फास्ट हो जाए और लेबर कॉस्ट रिड्यूस हो जाए, ठीक है, फास्ट हो जाए और लेबर कॉस्ट। हम मशीन से तो 24 घंटे काम करवा सकते हैं, लेकिन इंसान से 24 घंटे काम नहीं करवा सकते ना, है ना। We can not make a person work for 24 hours, but we can ask a machine to work for 24 hours, जिसकी वजह से जब भी कोई चीज मैकेनाइज हो जाती है तो उस काम की यील्ड इंक्रीज हो जाती है। हाँ, जॉब्स जाती हैं, ठीक है, लेकिन जो प्रोडक्शन है वो इंक्रीज हो जाता है। बात समझ में आ रही है? तो हमें दोनों के बीच में क्या करना पड़ता है, दोनों के बीच में एक बैलेंस बना के चलना पड़ता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ड्राइवरलेस कार्स, है ना, अब अगर ड्राइवरलेस कार्स आ जाएँगी तो कितने सारे ड्राइवर्स हैं उनकी जॉब जाएगी, लेकिन क्योंकि वो मशीन है तो ड्राइवर के साथ तो एन नंबर ऑफ मिस्टेक्स हो सकती हैं। कभी कोई ड्राइवर की आँख लग सकती है, कभी झपकी आ सकती है, कभी ध्यान भटक सकता है, कभी ड्राइवर टेंशन में हो सकता है, कभी ड्राइवर गाना सुनता रसा, सुन रहा हो सकता है, कभी कुछ भी हो सकता है जिसकी वजह से एक्सीडेंट कॉज होता है। पर मशीन से तो हम ये एक्सपेक्ट नहीं करते। और ड्राइवर सपोज 8 घंटे तक लगातार गाड़ी चला रहा है तो थक भी जाएगा, उसको रेस्ट चाहिए, लेकिन मशीन के साथ ऐसा कुछ नहीं है, तो कितने भी लंबे डिस्टेंसेस हम ड्राइवरलेस कार्स में जा सकते हैं। बात समझ में आई ना? ठीक है। This tool sows the seed uniformly at proper distances and depth. क्या होगा अगर हम प्रॉपर डेप्थ पे नहीं सो करेंगे, मतलब शैलो सीड सो कर देंगे, ऊपर ही ऊपर सो कर देंगे तो right, it will be eaten by birds. इतनी शैलो होंगी कि उन-, उनकी रूट्स ग्रो करने से पहले उनको बर्ड्स खा लेंगे, राइट। ठीक है प्रतीक, क्या होगा अगर हम बहुत डीप इंसर्ट कर देंगे तो? इनफ सनलाइट, इनफ एयर, ठीक है, इनफ वाटर, तो इनफ सनलाइट, एयर, ये सारी चीजें नहीं मिलेगी जिसकी वजह से वो ग्रो नहीं करेंगे। तो प्रॉपर डेप्थ बहुत जरूरी है, ठीक है। यस, नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा है it ensure that seeds are covered with soil after sowing. तो ये खुद भी इंश्योर कर लेता है कि पहले गड्ढा हो, उसके अंदर सीड जाए और सो, सारा काम एक साथ मैनेज हो जाता है इसमें, ठीक है। Okay, this prevents damage caused by birds.
क्योंकि अगर हम खुद से करेंगे तो थोड़ी देर के लिए तो खुली रहेगी ना, मतलब जब हमने उसको ओपन में छोड़ा है, ये क्या करता है, साथ की साथ उसको खोदता है, उसमें सीड डालता है और साथ के साथ कवर भी कर देता है, तो डैमेज बाय, uh, इंसेक्ट्स और डैमेज बाय बर्ड्स एकदम मिनिमाइज हो जाता है, ठीक है। Sowing by use of seed drill also saves time and labour, ठीक है, understood, yes. Crop production and management, adding manure and fertilizers. Next step क्या है हमारा, एडिंग मैन्योर एंड Fertilizers. किसी के खेत हैं यहाँ पे? Anyone who has worked in a field? No one, ठीक है। किसी के लिंक्स हैं गाँव के साथ, मतलब वो गाँव जाता है, उसने काम नहीं किया लेकिन वो गाँव जाता है, उसने देखा है ये सारा काम होते हुए, देखा है, ठीक है। तो अगली बार जब आप जाना तो और गौर से देखना इस चीज को, ऑब्जर्व करना, थोड़ा सा टाइम स्पेंड करना, ठीक है, कि क्या-क्या चीजें हो रही हैं। It is a very fantastic, uh, fantastic process, है ना। आप सोचो कि एक इतनी छोटी सी सीड से हमें इतना बड़ा क्रॉप मिलता है और इतना बड़ा क्रॉप इतनी सारी सीड्स हमें और देता है जिससे हम और ग्रो कर सकते हैं। It is a very nice process और बहुत ज्यादा केयर करनी पड़ती है हमें उस प्रोसेस के बीच में, ठीक है। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं कि प्लांट्स को भी तो क्या चाहिए, प्लांट्स को भी तो न्यूट्रिएंट्स चाहिए, और जिस तरीके से हम लोग फार्मिंग करते हैं, हम जग-, टाइम ही नहीं छोड़ते, तो नेचुरली रिप्लेनिश नहीं कर पाता, ठीक है। पहले पता है क्या था, स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर था। आपको पता है slash and burn, what is that? Right. पहले क्या था कि सबसे पहले हमें, पहले खेत तो थे नहीं ना, हंटर गैदरर्स थे, तो खेत तो हमने इन्वेंट किए हैं, है ना, क्रॉप्स तो हमने इन्वेंट किए हैं। तो हंटर गैदरर्स थे, वो तो शिकार करते थे, जानवर को खाते थे, या फिर जो वाइल्ड क्रॉप्स, वाइल्ड, uh, ट्रीज होती थी उनसे खाते थे, राइट। तो हमने जब जगह चाहिए थी फॉर फार्मिंग, तो हमने सबसे पहले क्या किया, काटे, पेड़ काटे और जला दिया उस जगह को, ताकि क्लीन हो जाए वो, ठीक है। तो वो जो सारे के सारे प्लांट्स थे वो जल के वहीं पे राख मिल गई उसकी, जिसकी वजह से उसके न्यूट्रिएंट्स क्या हुए, उसी सॉइल में आ गए, that become very rich in nutrients. तो जब हमने उसमें क्रॉप्स ग्रो किए तो that was very nice, बहुत अच्छी फसल हुई, बहुत अच्छा प्रोडक्शन हुआ, ठीक है, हमें तो बहुत अच्छा लगा ये, ठीक है। हमने फिर दो तीन साल उसमें ग्रो किया और फिर क्या हमें लगा, अब इसकी क्रॉप्स की जो क्वालिटी है वो डिक्रीज होने लगी। क्यों? क्योंकि सारे न्यूट्रिएंट्स यूज अप होने लगे, ठीक है, हमने टाइम ही नहीं दिया उसको रिप्लेनिश होने का। तो फिर उन्होंने क्या किया, वहाँ से मूव करके अगले पैच ऑफ लैंड पे मूव करके, थोड़ा सा आगे मूव करके, वहाँ जंगल थे, वहाँ उसको काटा, वहाँ उसको जलाया और वहाँ पे खेती करना स्टार्ट कर दिया। ऐसे करते करते पहले लोग कम थे, जगह ज्यादा थी, तो वो मूव करते करते उनका काम चल जाता था। लेकिन जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती चली गई, अब हम ऐसा तो नहीं कर सकते ना, ठीक है। तो दैट इसीलिए हम क्या ऐड करते हैं, हमें खाना, हमें चाहिए भी न्यूट्रिएंट्स वाले प्लांट्स, और हमारे पास इतना टाइम भी नहीं है, तो हम मैन्योर और फर्टिलाइजर दो चीजों के बीच में ट्रेड ऑफ करते हैं। मैन्योर क्या होता है, हिंदी में क्या बोलते हैं मैन्योर को?
खाद। हिंदी में क्या बोलते हैं मैन्योर को? खाद। तो ये खाद और फर्टिलाइजर्स, खाद मतलब मैन्योर क्या होता है? ऑर्गेनिक, वेयर एज फर्टिलाइजर क्या होता है? सिंथेटिक। ठीक है, जो मैन्योर होता है वो किस चीज से बनता है? Biodegradable waste like vegetables and fruit waste, plant waste. तो जैसे प्लांट रेसिड्यूज, एनिमल रेसिड्यूज है ना, एनिमल की जो फीसिस होती हैं उनसे, प्लांट के जो रेसिड्यूज होते हैं और प्लांट जो मर जाते हैं, झड़ जाते हैं, गिर जाते हैं, उन सबको हम डिकम्पोज करते हैं। डिकम्पोज करके जो गैस होती है वो निकल जाती है और जो रह जाता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं मैन्योर। ठीक है, या कॉम्पोस्ट। कॉम्पोस्ट वर्ड सुना है? कॉम्पोस्ट। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, सारा का सारा ऑर्गेनिक मैटर लेते हैं, उसको एक पिट में डाल देते हैं। ठीक है, और उस पिट पे थोड़ा सा मॉइस्चर डाल के उसको क्लोज कर देते हैं। उसके ऊपर एन एरोबिक बैक्टीरिया एक्ट करता है। आपने सुना है एन एरोबिक बैक्टीरिया क्या होता है? What is anaerobic bacteria? For respiration. ठीक है, which does not require oxygen for respiration, तो उस पर वो एक्ट करता है और जब वो एक्ट करता है तो उसके अंदर एक गैस निकलती है जिसको हम बोलते हैं बायोगैस। ठीक है, ये गैस निकल जाती है और जो रह जाता है वो क्या, वो बनता है कॉम्पोस्ट या मैन्योर। ठीक है, कॉम्पोस्ट या मैन्योर, और फिर हम इसको फील्ड में डाल देते हैं। लेकिन इसके साथ प्रॉब्लम पता है क्या है? अच्छा, दोनों में देख के बताओ प्रॉब्लम क्या है। अभी दोनों फिगर दिख रही है ना आपको, देख के बताओ प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम क्या है इसके साथ? ये नेचुरल चीज के साथ बना, ये तो अच्छी बात है। हाँ यस, एक तो यही है मैन्योर में थोड़ा टाइम लगता है, हमें कॉम्पोस्ट बनाना पड़ेगा, इसमें टाइम लगेगा। दूसरा मैन्योर ना हमें बहुत सारा डालना पड़ेगा और फर्टिलाइजर हमें बहुत थोड़ा सा डालना पड़ेगा, इसी से बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स हो जाएँगे और इसमें इससे भी उतने न्यूट्रिएंट्स नहीं हो पाएँगे। दूसरा फर्टिलाइजर में हम एक स्पेसिफिक केमिकल डाल सकते हैं, स्पेसिफिक न्यूट्रिएंट डाल सकते हैं, लेकिन मैन्योर में तो सारा का सारा होगा। लेकिन फिर भी दोनों में ज्यादा अच्छा कौन सा है? मैन्योर। क्यों ज्यादा अच्छा है? Because ये ऑर्गेनिक है, ये हार्म नहीं करता ना तो क्रॉप को, ना तो एनवायरमेंट को, ना तो हमको, ये हार्म करता है। ठीक है, ये हार्म, ये सॉइल का स्ट्रक्चर मेंटेन करके रखता है। सॉइल का भी एक स्ट्रक्चर होता है ना, उसके अंदर ह्यूमस होता है, उसके अंदर टॉप सॉइल, सब सॉइल है ना, इस तरीके का, ये सॉइल का स्ट्रक्चर मेंटेन करके रखता है, ये सॉइल का स्ट्रक्चर डिस्ट्रॉय कर। हम्म, यस, मैन्योर ज्यादा ह्यूमस भी देता है। ठीक है, बात समझ में आई? ठीक है, नेक्स्ट आगे जाए। ठीक है, soil supplies minerals and nutrients to the crop, ये तो आपको पता है। कोई आप न्यूट्रिएंट्स के नाम बता सकते हैं जो सॉइल सप्लाई करता है? नाइट्रोजन, फास्फोरस एंड पोटेशियम, ये तो मेन है। ठीक है, इसके अलावा भी बहुत सारे हैं। ठीक है, सोडियम, ठीक है, सल्फर, ठीक है, मैग्नीशियम, कैल्शियम, ये सारे बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स हैं जो सॉइल सप्लाई करती है। ठीक है, कुछ न्यूट्रिएंट्स ज्यादा अमाउंट में चाहिए प्लांट्स को और कुछ न्यूट्रिएंट्स कम अमाउंट में चाहिए, कुछ ज्यादा अमाउंट में चाहिए, कुछ कम अमाउंट में चाहिए। जो ज्यादा अमाउंट में चाहिए उनको क्या बोलते हैं? उनको बोलते हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट्स। क्या बोलते हैं?
मैक्रो न्यूट्रिएंट्स। और कुछ न्यूट्रिएंट्स कम अमाउंट में चाहिए, उनको क्या बोलते हैं? माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। ये लिख लीजिए कॉपी में। Soil supplies, soil supplies large number of nutrients to the crop, to the crop. A nutrient which is required in large quantities, a nutrient which is required in large quantities is called, a nutrient which is required in large quantities is called a macronutrient, whereas the nutrient which is required in smaller quantities is called micronutrient. Nutrient which is required in large quantities is called macronutrient and which is required in small quantities is called. अच्छा, एक और बात, इसके एग्जाम्पल्स लिख लीजिए, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स के एग्जाम्पल्स लिख लीजिए। एन पी के, एन मतलब नाइट्रोजन, पी मतलब फॉस्फोरस एंड के मतलब पोटेशियम, ठीक है। तो एन पी के, एन का मतलब, पी का मतलब एंड के का मतलब पोटेशियम। पोटेशियम नहीं, पोटेशियम, के is potassium, ठीक है, ओके। और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के एग्जाम्पल लिख लीजिए, magnesium, calcium, sulphur etcetera. Magnesium, calcium, sulphur. Magnesium का शॉर्ट फॉर्म क्या होता है? एम कैपिटल और जी स्मॉल, एम जी। कैल्शियम का सी ए, ठीक है, ए स्मॉल में, ठीक है। और सल्फर का एस कैपिटल, कैपिटल एस, ठीक है, okay. Soil supplies minerals and nutrients to the crop. These nutrients are essential for the growth of plants. Continuous growing of crops make the soil poor in certain nutrients. ये निकल तो soil से ही रहे हैं ना, तो जब soil से निकलते जाते हैं तो वो poorer होते जाते हैं। और हाँ, ये इसका मतलब यही है, makes it poorer in certain nutrients मतलब makes it less fertile, ठीक है, ओके। तो therefore farmers have to add manure to the fields. This is manure. Farmers have to add manure to the fields. This replenishes the soil with the nutrients. इतने सारे दिख रहे हैं आपको, और भी बहुत सारे हैं। इसको क्या बोलते हैं पता है? सी को कार्बन, एन को सी ए एच ओ, Potassium is this, this is phosphorus, this is and K is potassium. समझ? Oxygen gas is O two, ठीक है, ऑक्सीजन न्यूट्रिएंट is O, ठीक है, ऑक्सीजन गैस is O two, जो न्यूट्रिएंट के फॉर्म में होता है उसे ओ ही लिखेंगे, ठीक है। समझ आई बात? क्लियर है? एवरीवन अंडरस्टूड बहुत अच्छे से, पक्का? ठीक है। तो यहाँ पे N, P and K are macronutrients, okay, ठीक है। अच्छा, किसी के घर में पॉटेड प्लांट सबके है ना, तो आप बीच टाइम टू टाइम आप गार्डनर आता है, ठीक है, वो एक पैकेट में कुछ डालता है उसके अंदर, that is manure, ठीक है, that is manure, okay. This process is called manuring. Improper और insufficient manuring results in weak plants. Manure is, ये लिख लीजिए, manure is an organic substance obtained from decomposition of plant or animal waste. Manure is an organic substance. Manure is an organic substance obtained from decomposition of, obtained from decomposition of plant or animal wastes, plant or animal waste. ठीक है, अंडरस्टूड, लिख लिया? यस। तो यहाँ पे ये आप, आप लोगों के घर में कुछ कुछ चीजें खाने की वेस्ट होती है, ठीक है, तो क्या आप क्या करते हो, उसको डस्टबिन में फेंक देते हो, ठीक है। तो आप एक काम कर सकते हो, ठीक है, आप क्या कर सकते हो, एक तो जैसे अपनी सोसाइटी में क्या है, एक वहाँ पे आपने देखा है गेट के पास एक ड्रम रखा रहता है जिसके अंदर, अ, फॉर फूड फॉर काउ कुछ इस तरीके से लिखा रहता है। तो आप क्या कर सकते हो, उसको एक अलग जगह इकट्ठा कर सकते हो, मतलब सिर्फ खाने पीने वाला वेस्ट जो फूड वेस्ट है, चाहे वो, अ, जैसे हम लोग कुकुम्बर खाते हैं उसकी पील्स हो गई, या हम बनाना खाते हैं उसकी पील हो गई, या हम, अ, वाटरमेलन खाते हैं उसके जो अच्छा खासा वेस्ट निकलता है उससे, उसकी वो हो गई। इसको अलग से कलेक्ट करके आप वहाँ डाल, because अगर हम इसे सेग्रीगेट नहीं करेंगे, इसको बोलते हैं सेग्रीगेशन, अगर हम इसको सेग्रीगेट नहीं करेंगे और हम इसे सीधे ट्रैश में फेंक देंगे तो इसका कुछ भी नहीं होगा, ये सीधे ट्रैश में ही जाएगा, ये बेकार हो जाएगा एकदम। लेकिन क्या इसके अंदर कुछ ना कुछ न्यूट्रिएंट्स हैं या नहीं? इसके अंदर न्यूट्रिएंट्स हैं, क्या कोई एनिमल इस पे फीड कर सकता है या नहीं? ठीक है, तो अगर हम इसको सेग्रीगेट करें, अपने किचन में हमें ज्यादा से ज्यादा क्या रखने हैं, दो डस्टबिन रखने हैं। एक डस्टबिन हम किसके लिए रखेंगे, ऐसी चीजें जो बायोडिग्रेडेबल नहीं है, जैसे प्लास्टिक हो गई या कोई ऐसी चीज जो हम जो, बायोडिग्रेड नहीं करती, ग्लास हो गया या कुछ ऐसा। और दूसरे वाले में हम अपना किचन वेस्ट डालेंगे, जो मोस्टली किचन वेस्ट होता है, और किचन वेस्ट को हम अलग से थ्रो कर देंगे। समझ में आ रही है बात? It is very simple but very effective. तो यहाँ पे इससे हम घर पे ये बनाना पॉसिबल नहीं है मैन्योर, क्योंकि घर पे हम कहाँ बनाएँगे, गड्ढा कहाँ खोदेंगे, क्या करेंगे, लेकिन हम कुछ ऐसा तो कर सकते हैं कि वो यूटिलाइज हो जाए। This is animal faeces, इन सबको मिला के हम क्या करते हैं, इस सबको एक पिट खोदते हैं। इस पिट में हम क्या डाल देते हैं, farmers dump plant and animal waste in pits, and इसको ओपन या क्लोज, जनरली क्लोज कर देते हैं ताकि स्मेल ज्यादा ना आए बाहर, ठीक है। और उसके बाद इसमें कौन से बैक्टीरिया एक्ट करते हैं, कौन से ऑर्गेनिजम्स, एन एरोबिक। एन एरोबिक मतलब जो बिना ऑक्सीजन के रेस्पिरेशन करते हैं, और वो इसको क्या करते हैं, वो इसको सिंपलर सब्सटेंसेस में कन्वर्ट कर देते हैं। बात समझ में आ रही है? ठीक है। तो यहाँ और इसके साथ थोड़े से अगर हम चाहें तो अर्थवर्म्स भी डाल सकते हैं। अर्थवर्म्स उसके प्रोसेस को क्या करेंगे, फास्ट कर देंगे। अर्थवर्म्स टर्निंग करते हैं ना सॉइल की, तो वो क्या करेंगे, इस प्रोसेस को फास्ट करते हैं। अगर अर्थवर्म्स भी इंक्लूडेड हैं तो हम इसको बोलते हैं वर्मी कॉम्पोस्ट। क्या बोलते हैं, vermi compost. Vermi refers to earthworms. और अगर नहीं है इन्वॉल्व तो हम क्या बोलते हैं, सिर्फ और सिर्फ कॉम्पोस्ट, ठीक है ना। अगर अर्थवर्म्स भी इन्वॉल्व हैं तो वर्मी कॉम्पोस्ट, अगर वो इन्वॉल्व नहीं है तो सिर्फ और सिर्फ कॉम्पोस्ट। बात समझ में आ गई, अंडरस्टूड है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, the decomposition is caused by some micro organisms and it is used as organic manure, ठीक है। Fertilizers, तो fertilizers are chemical substances which are rich in a particular nutrient. सबसे पहले ये करिए आप लोग, लिखिए Fertilizers आर सबसे पहले chemical substances which are rich in a particular nutrient. क्या यहाँ पे सारे शॉर्ट फॉर्म्स दिख रहे हैं आपको? इसमें सारे शॉर्ट फॉर्म्स विजिबल हैं आपको या नहीं विजिबल? ठीक है, एमजी किस क्या होता है, एमओ क्या होता है, मॉलीबेडनम, ठीक है, एफई क्या होता है, iron, Zn, Cl, chlorine, Mn manganese, क्या होता है, मैंगनीज, एन क्या होता है, what is N, nitrogen, Zn, Cu, copper, B, B is boron, क्या होता है, बोरॉन, राइट। बाकी तो आपने सारे देख लिए। और के पोटेशियम, एस सल्फर, ठीक है, बात समझ में आ गई, यस और नो? तो जो मैन्योर होता है वो सारे न्यूट्रिएंट्स उसमें कम होते हैं लेकिन होते सारे हैं, वेयर एज जो फर्टिलाइजर होता है उसमें कोई एक या दो पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट ज्यादा होते हैं और बाकी सारे होते ही नहीं है, ठीक है ना। समझ में आई बात? तो आपसे अगर डिफरेंस लिखने के लिए आता है मैन्योर और फर्टिलाइजर में तो वो आप लिख सकते हो, ठीक है, ओके। ये लिख लिया आपने। अच्छा, एक डिफरेंस और सबसे मेन क्या हो जाएगा, मैन्योर बल्कि होता है, बहुत ज्यादा जगह लेता है, वेयर एज फर्टिलाइजर छोटे छोटे पैकेट्स में आ जाता है। समझ में आ रही है बात? It is easy to carry. Fertilizers are chemical substances are produced in factories. Some examples of fertilizers are urea, ammonium sulfate, superphosphate, potash, NPK, etc. इनमें से दो एक एग्जाम्पल्स आप भी लिख लीजिए, ठीक है। Just write down two और थ्री एग्जाम्पल्स।
सिद्धि आपको कुछ लिख रहे थे, मैं पीछे जाऊं वापस? ओके। अ, सारे Fertilizers के नाम है, सारे fertiliser, urea, ammonium sulphate, super phosphate, potash, NPK, सारे Fertilizers के नाम है। Okay, shall I change the slide? Okay, urea, ठीक है, अमोनियम सल्फेट दिख रहा है, इस तरीके का कुछ दिखता है। Okay, super phosphate, potash, NPK, तो ये कुछ ऐसा दिखते हैं। The use of fertilizers has helped farmers to get better yield of crops such as, uh, such as maize, maize को कॉर्न, ठीक है, पैडी मतलब राइस, वीट मतलब गेहूं। But excessive use of fertilizers has made the soil less fertile, है ना, क्योंकि ज्यादा यूज करते हैं तो ये फूड चेन में घुस जाता है और उसके बाद सॉइल के स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर देता है। Fertilizers have also become a source of water pollution. अभी सपोज यहाँ पे खेती हो रही है, ठीक है, ये पानी ये खेत में हमने डाले, ये इसके साथ बारिश हुई, बारिश के साथ किसमें चले गए, बारिश के साथ वाटर में। अच्छा, होते तो ये रिच इन न्यूट्रिएंट्स है ना, जब इस पे रिच इन न्यूट्रिएंट्स होते हैं तो आपने देखा है पानी के ऊपर कई बार काई लगी रहती है ग्रीन कलर की, एल्गी, ठीक है, तो वो क्या होता है, वो क्योंकि रिच इन न्यूट्रिएंट्स हैं तो एल्गी आ जाती है वहां पे, बहुत ज्यादा ग्रो कर जाती है। एल्गी ग्रो क्यों कर जाती है, क्योंकि वो न्यूट्रिएंट पे फीड करती है, और वो जो पूरी वाटर बॉडी होती है उसको किससे किससे कवर हो जाती है, एल्गी से। अब जो नीचे प्लांट्स हैं उनके ऊपर क्या हुआ, एक ग्रीन कलर की लेयर आ गई, जिसकी वजह से सनलाइट एंटर नहीं कर पाती, सनलाइट एंटर नहीं कर पाती तो वो नीचे वाले प्लांट्स फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाते, जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से जो वाटर बॉडी है उसमें ऑक्सीजन नहीं आती, ऑक्सीजन नहीं आती जिसकी वजह से वो क्या हो जाती है, वो खराब हो जाती है। समझ में आ रही है, डेड हो जाती है, क्योंकि उसके जो प्लांट्स और एनिमल्स है जब उनको ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो वो डेड हो जाएंगे। इस प्रोसेस को बोलते हैं यूट्रोफिकेशन, ठीक है। आपको अभी लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, this process is called eutrophication, E U T R O fication, P H I C A T I O N. किस प्रोसेस को, ये जो यहाँ पे एनिमल्स, यहाँ पे जो फर्टिलाइजर्स जाएंगे वो वाटर बॉडी में जाएंगे, वाटर बॉडी में मिनरल्स जाएंगे तो क्या होगा, एल्गी ग्रो कर जाएगी, एल्गी ग्रो कर जाएगी तो नीचे सनलाइट नहीं जाएगी, सनलाइट नहीं जाएगी तो नीचे फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएंगे प्लांट्स, जिसकी वजह से ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी और सारे के सारे प्लांट्स क्या हो जाएंगे, डेड हो जाएंगे, प्लांट्स एनिमल्स सब, ठीक है। एक दूसरा भी चीज होती है, सपोज इसके अंदर, इसके अंदर फर्टिलाइजर गया, फर्टिलाइजर बायोडिग्रेडेबल है या नॉन बायोडिग्रेडेबल? नॉन बायोडिग्रेडेबल मतलब वो छोटे छोटे पार्ट्स में नहीं टूटेगा, ठीक है। अब उसको छोटी वाली मछली ने खा लिया, ठीक है, छोटी वाली मछली ने खा लिया एक, एक मॉलिक्यूल फर्टिलाइजर का, ठीक है। अब वो अपनी पूरी लाइफ में खाती रही, खाती रही, खाती रही, सपोज उसने अपनी पूरी लाइफ में दस मॉलिक्यूल्स खा लिए, ठीक है। एक दिन एक उससे बड़ी फिश आई, उसने छोटी वाली फिश को खा लिया, ठीक है, तो उसके पेट में सीधे कितने मॉलिक्यूल्स गए, दस, क्योंकि वो डिकम्पोज तो कर नहीं रहे थे, दस मॉलिक्यूल्स गए। अब उसने ऐसी अपनी लाइफ में दस फिशेस खाई, ठीक है, अपनी पूरी लाइफ में दस छोटी वाली फिशेस खाई, तो टोटल कितने मॉलिक्यूल्स चले गए? हंड्रेड, ठीक है। एक और बड़ी फिश आई, उसने ऐसी दस ये वाली फिशेस खा ली, तो उसके पास कितने मॉलिक्यूल्स आ गए? थाउजेंड। और हम, हमने इस बड़ी वाली फिश को खा लिया। हम मार्केट गए, हम मार्केट से जाके ये बड़ी वाली फिश लेकर आए और हमने खा लिया। हमारे मॉलिक-, हमारी बॉडी में एक साथ कितने गए? वन थाउजेंड मॉलिक्यूल्स। और उसके बाद हमने अपनी लाइफ में ऐसी दस फिशेस खा ली, तो हमारी बॉडी में कितने चले गए? टेन थाउजेंड मॉलिक्यूल्स। बात समझ में आ रही है? तो इकट्ठा होता चला जाता है और सबसे ऊपर जो होता है फूड चेन में उसके पास सबसे ज्यादा इकट्ठा हो जाता है। तो हमारे बार, हमारी बॉडी के अंदर कितने आ गए? इतने सारे मॉलिक्यूल्स आ गए। This is called bio magnification. क्या बोलते हैं इसको? बायो मैग्निफिकेशन, कि एक लेवल के ऊपर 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 मैग्नीफाई होता चला जाता है। तो इसके बहुत सारे हार्मफुल इफेक्ट्स हैं, हमें बहुत कम क्वांटिटीज में सेफली इसको यूज करना चाहिए। बात समझ में आ रही है? ठीक है, एक्चुअली एजुकेटेड होना चाहिए हमें कि हम सही से यूज करें, लेकिन अब फार्मर्स मोस्टली क्या होते हैं, नॉन एजुकेटेड फार्मर्स हैं, जिसकी वजह से उन्हें पता ही नहीं है कि इसके क्या इंपैक्ट्स हो सकते हैं, तो वो ऐसे करके आराम से फेंकते हैं क्योंकि सस्ता है तो फेंक रहे हैं। समझ में आ रही है बात? ठीक है। Therefore, in order to maintain the fertility of the soil, we have to substitute fertilizers by organic manure. Leave the field uncultivated, इसको फैलो भी बोलते हैं, in between two crops. इससे क्या होगा, जो नेचुरल एयर में न्यूट्रिएंट्स हैं वो इसके अंदर रेप्लेनिश हो जाएंगे। ठीक है। और आपने, अ, राइजोबियम बैक्टीरिया के बारे में पढ़ा है, क्या होता है? लेग्यूमिनस प्लांट्स पता है आप में से किसी को क्या होता है? You know what is leguminous plants? What are leguminous plants? पता है? बोलो। हाँ, दाल वाले नहीं, ठीक है, सीरियल होते हैं, पीज, राइट, जिनके रूट नॉड्यूल्स में एक बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है जिसको बोलते हैं राइजोबियम बैक्टीरिया। वो राइजोबियम बैक्टीरिया के पास एक स्पेशल कैपेबिलिटी है, वो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को नाइट्राइट्स और नाइट्रेट्स में कन्वर्ट कर देता है, रूट नाइट्रोजन मतलब सॉइल वाली नाइट्रोजन में कन्वर्ट कर देता है। तो वो क्या करता है, ये जो एटमॉस्फेयर में इतनी सारी नाइट्रोजन है 78%, उसको कन्वर्ट करता है, किसमें लेके आता है, सॉइल में लेकर आता है। ठीक है, तो बीच में ऐसे क्रॉप्स ग्रो कर देने चाहिए जो ऑर्गेनिकली रिप्लेस कर दें। बात समझ में आ रही है, यस और नो? ठीक है, तो क्या आपने पढ़ा, ये लिख लीजिए, to maintain the fertility of the soil, इसके दोनों पॉइंट्स लिख लीजिए। To maintain the fertility of the soil, to maintain the fertility of the soil, to maintain the fertility of the soil, पहला क्या है, substitute fertilizers by organic manures, organic compounds.
दूसरा, leave the field fallow for between two crops, leave the field fallow for two crops. भूमि समझ आ रहा है ना? Understood? Okay. The use of manure improves soil texture as well as water retention capacity. अभी आपने बोला था मैन्योर के अंदर और क्या होता है? ह्यूमस, ठीक है। ह्यूमस सबको पता है क्या होता है? What is humus? Kirti, dead decaying matter. जैसे आ, कोई, कोई और बताना चाहेगा what is humus? Anyone? नहीं पता? ह्यूमस होता है जैसे प्लांट्स वगैरह जो डेड हो जाते हैं ना, ठीक है, तो लीव्स गिर जाती हैं और ये सारी चीजें होती हैं, इस सबको बोलते हैं ह्यूमस, ठीक है। तो ये क्या करता है, सॉइल का टेक्सचर मेंटेन करता है। यहाँ से ये जो सबसे ऊपर वाली सॉइल होती है, टॉप सॉइल, उसके अंदर प्रेजेंट होता है। तो ये क्या करता है, वाटर रिटेंशन कैपेसिटी इंक्रीज करता है, ठीक है, ब्रीदेबिलिटी देता है और वाटर रिटेंशन कैपेसिटी देता है। हम लोग, आप लोगों ने सॉइल इरोजन के बारे में पढ़ा है, ठीक है, तो उससे सॉइल इरोजन क्या होता है, removal of top layer of the soil, है ना, top layer of the soil. तो यहाँ पे बेसिकली सॉइल इरोजन में टॉप लेयर हटती है। टॉप लेयर इतनी फर्टाइल क्यों होती है, why is it top layer so important? Because उसके अंदर क्या होता है, ह्यूमस होता है, ठीक है, समझ आ रही है बात। तो यहाँ पे हमारा मैन्योर सॉइल का टेक्सचर भी इंप्रूव करता है, जिसकी वजह से वाटर रिटेंशन कैपेसिटी, वाटर तो है लेकिन वो रिटेन करके रखता है, सारा का सारा पानी नीचे नहीं चला जाता, लीच नहीं कर जाता, वो सॉइल के अंदर रहता है, नमी बना के रखता है, ठीक है ना। It replenishes the soil with all nutrients, ये सारे न्यूट्रिएंट्स रिप्लेनिश करता है। Another method of replenishing the soil with nutrients is through crop rotation. तो Crop rotation पढ़ा है आपने क्लास सेवेंथ में? Have you read crop rotation? Crop rotation मतलब पूरे साल खेत में एक जैसे क्रॉप मत लगाओ, ठीक है, अलग-अलग क्रॉप्स लगाओ जो अलग-अलग न्यूट्रिएंट्स लेते हैं। सपोज ए क्रॉप लगाया हमने, ठीक है, चार महीने के लिए या तीन महीने के लिए, तो ए क्रॉप सपोज नाइट्रोजन ज्यादा खींचता है, ठीक है, उसके बाद बी क्रॉप लगाओ, बी क्रॉप सपोज पोटेशियम या कैल्शियम ज्यादा खींचता है, ठीक है, उसके बाद सी क्रॉप लगाओ, सी क्रॉप सपोज, अ, सल्फर ज्यादा खींचता है। तो क्या होगा, सॉइल किसी एक न्यूट्रिएंट से डिप्राइव नहीं होगी, सारे न्यूट्रिएंट्स कम होंगे। और उसके बाद क्या करेंगे हम, थोड़ी देर के लिए खाली छोड़ देंगे या लेग्यूमिनस क्रॉप्स ग्रो कर देंगे, तो उससे रिप्लेनिश भी होना होता रहेगा। और क्या होगा, जब खाली छोड़ेंगे तो सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स वापस से आ जाएँगे उसके अंदर, किसी एक न्यूट्रिएंट की कमी नहीं होगी सॉइल को। जब हम मैन्योर डालेंगे तो सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स उसके अंदर आ जाएँगे, किसी एक न्यूट्रिएंट की कमी नहीं होगी उसको। बात समझ में आ रही है, यस और नो? ठीक है, तो क्या किया हमने, पहले ये ग्रो किया, फिर ये ग्रो किया, फिर ये ग्रो किया, फिर ये ग्रो किया। तो सपोज इसने नाइट्रोजन निकाल दिया, तो ये पीस क्या है, लेग्यूमिनस है, इन्होंने क्या किया, नाइट्रोजन रिप्लेनिश कर दी।
इसने मैग्नीशियम निकाला तो किसी और की तरह से मैग्नीशियम रिप्लेस हो गया, और फिर थोड़ी देर खाली छोड़ देंगे जिससे कि सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स रिप्लेस हो जाए। बात समझ में आ रही है? This is called crop rotation. Crop rotation की डेफिनेशन लिख लो आप लोग अपनी कॉपी में। Crop rotation is growing, crop rotation is growing two और three different crops in the same field, two or three different crops in the same field in pre-planned succession. P R E pre, planned, P L A N N E D, planned succession. Pre-planned मतलब पहले से प्लान करके, प्री प्लान्ड सक्सेशन। सक्सेशन का मतलब एक के बाद एक, ठीक है, बात समझ में आ गई? इन प्री प्लान्ड सक्सेशन। आगे करूं? Next, earlier farmers in northern India used to grow legumes as fodder in one season and wheat in next season. पहले वाले उसमें वो लेग्यूम्स ग्रो करते थे, लेग्यूम्स मतलब जिसमें लेग्यूमिनस क्रॉप, लेग्यूमिनस वो होते हैं, और अगले वाले उसमें क्या ग्रो करते थे, अगले वाले उसमें वीट। तो लेग्यूम ग्रो किया फिर वीट, फिर लेग्यूम ग्रो किया फिर वीट, लेग्यूम ग्रो किया फिर वीट, लेग्यूम ग्रो किया फिर वीट। सिमिलरली इधर भी। बात समझ में आ रही है? यस और no? This help in the replenishment of the soil with nitrogen. बात समझ में आई? क्योंकि लेग्यूम्स क्या करते, वीट क्या करते हैं, नाइट्रोजन कंज्यूम करता है, और लेग्यूम क्या करता है, वापस से नाइट्रोजन ऐड करता है। Rhizobium bacteria are present in the nodules of leguminous plants. They fix atmospheric nitrogen, atmospheric nitrogen into nitrites and nitrates. Farmers are being encouraged to adopt this practice. बात समझ में आ गई है सबको? रूट नॉड्यूल्स का मतलब समझ में आ गया, ठीक है, ओके भूमि क्लियर है? नॉड्यूल मतलब इनकी जो रूट्स होती हैं इसमें छोटी-छोटी गांठ होती है, ठीक है, उन गांठ के अंदर ये बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, नॉड्यूल्स, ठीक है, okay. They fix atmospheric nitrogen into nitrites and nitrates, ठीक है। Next, difference between fertiliser and manure, तो ये आपको लिखना है, राइट इट डाउन। अब फर्टिलाइजर इज एन इनऑर्गेनिक, ये आप लिख लीजिए पूरा, ये हम पढ़ चुके हैं, जस्ट राइट इट डाउन।
लिख लिया? कोई डाउट तो नहीं है स्टेटमेंट में? Fertilizer is an inorganic salt. Manure is a natural substance obtained by decomposition of cattle dung, human waste and plant residues. आगे लिख लिया सबने? A fertilizer is prepared in factories, manure are prepared in fields. Fertilizer is prepared in factories, manure are prepared in fields. ठीक है। Uh, fertilizers are very rich in plant nutrients like nitrogen, phosphorus and potassium. Manure is relatively less rich in plant nutrients, है ना? तो it is very rich, it is comparatively less, less rich. It is very rich, it is comparatively less rich. ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट, द और बस द ऑर्गेनिक, uh, अच्छा एक और पॉइंट लिख लीजिए। Fertilizer is, fertilizer takes less space whereas manures are bulky. Fertilizer take less space whereas manures are bulky. Fertilizers pollute the environment whereas manure do not pollute the environment. Fertilizer take less space, manures are bulky. Fertilizers pollute the environment whereas manure do not.
Fertilizers, uh, are bulky, uh, sorry, fertilizers are less bulky, मतलब do not take space, whereas manures are bulky, and fertilizers pollute the environment, whereas manures do not pollute the environment. ठीक है, तो organic manure is considered better than fertilizers. This is because it enhances the water retention capacity. ठीक है, अच्छा एक और, एक और पॉइंट लिख लो इसके अंदर, फर्टिलाइजर के अंदर लिख लो, it do, do not improve the structure of the soil. It do not improve the structure of the soil. Do not improve the structure of the soil. Whereas manure में लिख लीजिए, it improves the soil structure. ठीक है, it improves the soil structure. Soil structure में क्या-क्या आ जाता है वो आप देख लो यहाँ पे। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। दूसरा, it makes the soil porous for exchange of gases, जो हम ब्रीदेबिलिटी की बात कर रहे हैं, ब्रीदेबिलिटी, ठीक है। और तीसरा ये है increases the number of friendly microbes, मतलब जो प्लांट फ्रेंडली माइक्रोब्स होते हैं उनका क्वांटिटी भी इंक्रीज कर देता है। कौन, मैन्योर या फर्टिलाइजर? मैन्योर, राइट। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया या नहीं आया पहले आप मुझे ये बताइए, पक्का क्लियर है यहाँ तक?